Square root of 125 कैसे फाइंड करें अभी इस वीडियो में हम सीखेंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। यहाँ पे दोस्तों हम लॉन्ग division मेथड काम में लेने वाले हैं। देखिए मैं जो आपको स्टेप बता रहा हूँ उसको ध्यान से देखना है, ध्यान से समझना है और फिर उनकी प्रैक्टिस करना है, तब आपको यह जो लॉन्ग division मेथड समझ आएगा। अन्य वीडियो की लिंक नीचे पड़ी उन्हें भी जाकर देखिए। हमें क्या करना है, यहाँ पे तीन स्टेप करने हैं। देखो पहला काम करना है यहाँ पर बाहर से अंदर की ओर, ठीक है, यानी किसकी ओर, इस लाइन की ओर जब जाएंगे तब दो डिजिट को एक साथ लेते हुए हम जोड़ा बनाते चलेंगे, फिर अंदर आज तक आएंगे, ठीक है। तो अंदर में आपका यहाँ पर क्या बच गया दोस्तों, एक अंक की संख्या बच गई, कौन, यानी एक बच गया। इस एक को ध्यान में रखते हुए हम ऐसी संख्या का चुनाव करेंगे जिसका खुद के साथ मल्टीप्लाई करने पर ये एक आए या एक से जस्ट कम आए। तो देखो एक मल्टीप्लाई एक एक आ गया, तो हमें ज़्यादा कुछ मेहनत करना ही नहीं पड़ा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका पहला स्टेप हो गया इस संख्या का चुनाव करना। दूसरा स्टेप है संख्या को व्यवस्थित करना। व्यवस्थित कैसे करना है, इसको हम यहाँ ऐसे लिखेंगे, इसका जो मल्टीप्लाई है इसको हम यहाँ लिखेंगे, उसके बाद इसको हम माइनस करेंगे, ये आपका थर्ड स्टेप है। तो यहाँ वन माइनस वन जीरो हो गया और इनको ऐड करेंगे, और ये जो आपका आगे ग्रुप बैठा हुआ है इस पूरे ग्रुप को यहाँ लेकर आएंगे, ठीक है। अब देखो आपके पास यहाँ पर संख्या क्या बना हुआ है, पच्चीस बना हुआ है, यहाँ कितना आपका दो है। दो के पीछे ऐसा मैं क्या लूँ, उसका मल्टीप्लाई करूँ कि मेरे पास पच्चीस आ जाए या पच्चीस से जस्ट कम आए, और वो देखिए समान संख्या लेनी है, यह ध्यान रखें। जैसे यहाँ एक मल्टीप्लाई एक लिया तो वैसे ही यहाँ पर हम ऐसा देखते हैं, देखो एक मल्टीप्लाई एक एक होता है और ये कितना इक्कीस आ जाता है, ठीक है, समझ आ गया। यानी ऐसा समझिए यहाँ पे जो आपका बना है इसके पीछे ऐसी कौन सी संख्या लें उसका मल्टीप्लाई करें जिससे आपका यहाँ पर पच्चीस आए या इससे जस्ट कमाए। तो मैंने एक लिया, एक का मल्टीप्लाई किया तो इक्कीस आ रहा है। आपको डाउट हो तो आप दो लेकर भी चेक कर लें, कितना आपका चवालीस आएगा जो कि पच्चीस से बड़ा है, तो इसको हम नहीं ले सकते। जिस संख्या को लिया है उसको हमें यहाँ पे व्यवस्थित करना है कुछ इस तर, इस प्रकार से, इनका मल्टीप्लाई यहाँ लिखना है। और देखिए यहाँ पे हमने किसको लिया, एक को लिया है, तो इस एक को यहाँ लिखना है। जिस संख्या को ले रहे हैं इसको साथ साथ में यहाँ लिखते चलना, ठीक है। यहाँ पे दोबारा हमने किसको लिया, एक को लिया है, तो इसको यहाँ लिख दे चलना है। अब आगे वही स्टेप माइनस करना है, यहाँ पे चार आ गया, इसको प्लस करना है। ओके, अब मैं क्या करूँ, आगे मेरे पास कुछ भी नहीं है यहाँ लिखने के लिए, तो मैं क्या करूँ दोस्तों, यहाँ पे पॉइंट लगाऊंगा और इसके पीछे दो ज़ीरो लगा दूंगा। अब मेरे पास यहाँ पर कितना चार सौ बन गया, यहाँ पर कितना है मेरा पास बाईस है। बाईस के पीछे ऐसी कौन सी संख्या ले उसका मल्टीप्लाई करें जिससे आपका चार सौ आए। तो आपको स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि दो लूँगा, दो का गुणा करूँगा तो आपका चार सौ से ज़्यादा आएगा, ठीक है। ये कोई बड़ी बात नहीं, दिख गया तो आप एक लेंगे, ठीक है। एक लिया, एक का गुणा किया तो कितना आपका 221 आ रहा है, जो कि 400 से कम है। जिस संख्या को हमने लिया इसको एक बार यहाँ पर साथ में लिखते चलेंगे। ये बात है जो आप ध्यान रखें बहुत सावधानी से। अब इसको माइनस करेंगे, माइनस किया दोस्तों यहाँ पर तो आपका यहाँ नाइन आ गया, यहाँ सेवन आ गया और यहाँ पर वन आ गया, ठीक है, वन सेवेंटी नाइन आ गया। और इनको हम क्या करना है, ऐड करना है, तो ये आ गया। अब देखो हमने पॉइंट लगा रखा है तो इसके पीछे क्या करेंगे, दो ज़ीरो लगा देंगे। अब आपका यहाँ पर ये नया संख्या बना हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर कितना है आपका ये है। अब मैं क्या करता हूँ दोस्तों, यहाँ पर इसके पीछे ऐसी कौन सी संख्या लूँ, उसका मल्टीप्लाई करूँ, एग्जैक्ट ये आना चाहिए। इसकी मैं जांच करने का आपको तरीका बता रहा हूँ, सबसे आसान तरीका है। देखिए यहाँ पे इसको लीजिए और इसका ये दो को लीजिए। जब दो को हम आठ से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना सोलह आता है, जो कि सत्रह से जस्ट कम है, यानी यहाँ पे आपका आठ का सेटिंग बैठ सकता है। तो आपको चेक करना चाहिए। ऐसे आप एकदम एग्जैक्ट वहीं पहुँच जाएंगे जो कि आपको यहाँ पे चाहिए, यानी आपका टाइम बचेगा। इस तरीके से दोनों की कंपेयर करके पहले आइडिया लगाना। आठों आठा चौंसठ होता है, छः अंचल चला गया, एक आठ आठों बे आठा होड़ है, छः आपका बाईस हो गया, दो अंचल चला गया, एक आठ आठों बे आठा होड़ है और आपका दो कितना अट्ठारह आ गया। अब एक अंचल चला गया, यहाँ पे कितना सोलह एक सत्रह आ गया, ये आ रहा है, ठीक है। अब ये मल्टीप्लाई करने के बाद मुझे यहाँ पर चेक करना है कि ये क्या इससे कम है या ये खुद है। देखो ये इससे एकदम जस्ट कम है। ध्यान क्या रखना है, बस इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, कम चलेगा लेकिन कम ज़्यादा कम नहीं चलेगा, एकदम जस्ट कम होना चाहिए। यानी यदि नौ लूँगा तो वो इससे बड़ा आ जाएगा, ऐसे समझिए। जो इससे यहाँ पे जस्ट बड़ा उससे एक छोटा लेने लेके ऐसे करना है, ठीक है। आप प्रैक्टिस करेंगे और समझ आ जाएगा मेरी लैंग्वेज। यहाँ पे किसको लिया दोस्तों, हमने एट को लिया है, एट को यहाँ पे एक बार लिख देना है। इनका मल्टीप्लाई करने पर आपके पास कितना आया है, यह निकल कर आया है, ठीक है। उसके बाद आगे वही आपका स्टेप रिपीट होगा। कौन सा स्टेप, कि हम इसको माइनस करेंगे, इसको प्लस करेंगे। तो जब इसको मैं माइनस कर रहा हूँ तो यहाँ पे आपका छः आ जाएगा, यहाँ सात आ गया, यानी सेवेंटी सिक्स आ गया, ठीक है। अब देखो पॉइंट लगा रखा है तो इसके पीछे मैं क्या करूँगा, दो ज़ीरो लगा दूंगा। तो यहाँ पे इनको जोड़ता हूँ तो आपका यह निकल कर आ रहा है, ठीक है, ओके। अब देखिए मेरा काम यहाँ पर क्या है, मेरा काम यहाँ पर है, यह जो संख्या आई है और यह जो संख्या आई इनके लिए भी वो सेम टू सेम प्रोसेस करना। तो यहाँ पे अब की बार आपकी संख्या क्या बनी है दोस्तों, इसको यहाँ लिखता हूँ मैं, देखो यह संख्या बनी है, यहाँ पे क्या बना है आपके पास, यह बना है। इसके पीछे ऐसी कौन सी संख्या लूँ उसका मल्टीप्लाई करूँ जिससे मेरा यह आना चाहिए या इससे जस्ट कम आना चाहिए। देखिए एक लेके चेक करता हूँ तो भी ये कितना आ रहा है दोस्तों आपका बाईस हज़ार तीन सौ इकसठ आ रहा है, जबकि ये कितना है सात हज़ार सात सौ, यानी बहुत ज़्यादा आ रहा है। तो ऐसी कंडीशन में क्या करते हैं दोस्तों, आप जीरो लेते हैं। जब ऐसी सिचुएशन हो तो आप क्या करते हैं, जीरो लेते हैं। जीरो का मल्टीप्लाई करते हैं दोस्तों, जीरो आ जाता है। देखिए जीरो क्या है, इससे जस्ट कम है, यानी बहुत जीरो कम है, ऐसा समझिए, जस्ट कम नहीं कम है। आ, ओके, हमने जीरो लिया, जीरो का मल्टीप्लाई किया तो यहाँ जीरो आया, तो यहाँ पर हम किसको लिखेंगे, जीरो को लिखेंगे। अगला वही स्टेप, इसको हम माइनस करेंगे, ये आ गया। जो माइनस करने पर आया है यहाँ पर हमने पॉइंट लगा रखा है, उसके बाद क्या लगा देंगे, दो जीरो लगा देंगे। अब इनको मुझे क्या करना है, ऐड करना है, तो मेरा ये आ गया, ठीक है। तो आगे है जो ये, जहाँ तक मुझे ज़रूरत होगी, ठीक है, जहाँ तक मुझे ज़रूरत होगी वहाँ तक है जो इसको मैं करता जाऊँगा। हालांकि मैक्सिमम टाइम दोस्तों हमें पॉइंट के बाद तीन डिजिट तक ही Square root की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर 125 का Square root क्या निकल कर आया दोस्तों, यहाँ पर आपका one one point one eight zero, यह आपका 125 का यहाँ पर Square root निकल कर आया है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि यह आपको समझ आया है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।